हेलो दोस्तों यार, कैसे हो आप सभी लोग। दोस्तों हमने काफ़ी वीडियोस बनाए हैं top five upcoming EV best EVs, लेकिन काफ़ी सब्सक्राइबर की डिमांड थी कि यार कम से कम प्राइस में आने वाले Electric scooter के बारे में बताओ जो हर कोई ले सकता है। कम से कम प्राइस में आने वाली कुछ Electric scooter की लिस्ट हम आपके सामने बताने वाले हैं जो डेफिनेटली आप सभी को काफी हेल्प करने वाली है। अगर आप ईवी लेने का प्लानिंग कर रहे हो तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखना, क्योंकि ये सभी electric scooter value for money है, कम से कम प्राइस में आएगी, हंड्रेड प्लस किलोमीटर की रेंज देने वाली है और सभी Electric scooter की प्राइसिंग जो है अंडर वन लाख रुपीस या एक लाख रुपीस के आसपास ही प्राइस रहने वाली है। तो ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते, शुरू करते हैं वीडियो। पांच नंबर पर जो Electric scooter है वो है बजाज कंपनी की तरफ से Chetak 2901 Electric scooter, जो कि लेटेस्ट लॉन्च है। कुछ ही दिन पहले बजाज कंपनी ने इसको लॉन्च किया है। मेरे हिसाब से ट्रस्टेड कंपनी की Electric scooter सबसे सस्ती तो बजाज की यही Electric scooter रहने वाली है। ऑलरेडी इस पर मैंने डिटेल में वीडियो बनाया था, लेकिन शॉर्ट टाइम में इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पर बता देता हूँ। प्राइसिंग इसकी ninety five thousand nine hundred ninety eight rupees आती है, मतलब एक लाख रुपीस के अंदर ही है। रेंज की बात करें तो bajaj Chetak की इस नए मॉडल की रेंज 123 किलोमीटर की आईडीसी रेंज मिलती है, फिर भी रियल में आपको 110 किलोमीटर तक तो रेंज देने ही देने वाली है। 2.88 किलोवाट आवर की बैटरी मिलती है जो कि 6 घंटे में फुल चार्ज हो जाती है। मोटर की बात करें तो इस Electric scooter में अंडर वन लाख रुपीज में पीएमएसएम की मोटर मिलने वाली है, जो कि साइड माउंटेड मोटर रहने वाली है। हिल होल्ड इस Electric scooter में मिलने वाला है। हालांकि इसमें स्पीड जो है सिक्सटी थ्री के एम पी एच का दिया है। काफी कस्टमर बोलेंगे यार सिक्सटी थ्री के एम पी एच काफी कम है। तो गाइस देखो यार, अगर आपको ज्यादा स्पीड वाली Electric scooter लेते हो तो हंड्रेड परसेंटली आपकी रेंज जो है ड्रॉप होगी होगी, इसलिए कंपनी ने सिक्सटी थ्री के एम पी एच का स्पीड दिया है। फीचर्स की बात करें तो फीचर्स काफी कम फीचर्स मिलेंगे, जैसे आईसी इंजन वाली पेट्रोल वाली स्कूटर में फीचर्स आते हैं, नॉर्मल कुछ इतना जरूरत नहीं होती, वैसा यहाँ पर जो कंपनी ने डिजाइन किया है। बट बिल्ड क्वालिटी और जो लुक है वो ओवरऑल आपको यहाँ पर next seven to ten year तक चलने वाला है। सो मेरे हिसाब से अगर आपको ट्रस्टेड कंपनी की Electric scooter लेनी है, सर्विस अच्छी मिलनी चाहिए, फीचर्स की जरूरत नहीं है, तो आप इस Electric scooter को ले सकते हो। इसी महीने के आसपास इसकी डिलीवरी भी चालू होने वाली है। तो चलिए गाइस नेक्स्ट Electric scooter के बारे में बात करते हैं। चार नंबर पर है एम्पेयर की तरफ से नेक्सस Electric scooter, जिसकी प्राइसिंग निकल के आती है एक लाख नौ हजार नौ सौ रुपए, जो कि एक्स शोरूम प्राइस है, जो कि लिमिटेड टाइम के लिए रहने वाली है। मतलब आप इसको बोल सकते हो इंट्रोडक्शन प्राइसिंग आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। एंड कंपनी को गाइस फेम टू की सब्सिडी नहीं मिलती, बट फिर भी without FAME two subsidy final price आपको एक्स शोरूम की एक लाख नौ हजार नौ सौ रुपए देखने को मिल जाती है। अगर हम रेंज की बात करें 136 किलोमीटर की रेंज देखने को मिलती है। एंड इस कंपनी ने दस हजार किलोमीटर तक टेस्टिंग की है, ऑफ रोडिंग वगैरह धूप में पूरी तरह से कम्प्लीटली टेस्टिंग करने के बाद इस प्रोडक्ट को कंपनी ने लॉन्च किया है। क्योंकि इसमें बैटरी जो मिलती है थ्री किलोवाट आवर की बैटरी मिलती है, जो एल एफ पी बैटरी है।
एंड कंपनी का कहना है कि एल बैटरी जो है फायर प्रूफ बैटरी होती है, इसीलिए लॉन्गर लाइफ के साथ सेफ्टी भी आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। अगर हम मोटर की बात करें और स्पीड की बात करें तो बैटरी जैसे ही मोटर भी आपको अच्छे क्वालिटी की मिलने वाली है। पीएमएसएम की मोटर देखने को मिलेगी, जिसकी 93 के की आपको स्पीड देखने को मिलने वाली है। डिस्प्ले की बात करें तो बड़ा डिस्प्ले देखने को मिलने वाला है। अगर यहाँ पर डिस्प्ले कम होता तो ओवरऑल इसकी भी प्राइसिंग एक लाख के नीचे आ जाती, लेकिन गाइस कंपनी ने इसमें डिस्प्ले दिया है तो फीचर्स भी आपको काफी फीचर्स मिलने वाले हैं। लुक्स की बात करें तो ये Electric scooter काफी अच्छी लगती है, जैसे पेट्रोल स्कूटर आती है वैसी आपको फील यहाँ पर देखने को मिलेगी। और एम्पायर की तरफ से काफी Electric scooter जो है पेट्रोल वाली जो होंडा की एक्टिवा आती है वैसे ही लुक के साथ Electric scooter कंपनी लॉन्च करती है, जो कि काफी कस्टमर को इंडियन मार्केट में पसंद आते हैं। तो चलिए गाइस अभी बात करते हैं नेक्स्ट Electric scooter के बारे में, वो है एथर की तरफ से रिस्टा Electric scooter, जो कि बेस वाला model. Ather Rizta S model में आपको सबसे पहले जो प्राइसिंग निकल के आती है one lakh nine thousand triple nine देखने को मिल जाती है। एंड इसमें आपको काफी मॉडल मिलते हैं। अगर आपका बजट ज्यादा है, अगर आपको फीचर्स ज्यादा चाहिए तो आप ऊपर वाला मॉडल ले सकते हो जो कि डेढ़ लाख तक जाता है, but value for money and budget price में आने वाला मॉडल एथर की तरफ से रिस्टा एस मॉडल ही रहने वाला है। रेंज की बात करें तो इसमें आपको 130 किलोमीटर के आईडीसी रेंज मिलती है, तो 100 किलोमीटर के ऊपर ही आपको रियल में रेंज मिलने वाली है। बैटरी की बात करें तो 2.9 किलोवाट आवर की बैटरी मिलती है, जो 8 घंटे 30 मिनट में फुल चार्ज हो जाती है। और गाइस कंपनी ने एथर की रिस्टा Electric scooter का फाइनल प्रोडक्शन का इमेज भी डाला था, तो प्रोडक्शन भी इनका रेडी हो रहा है। इसी महीने में काफी कस्टमर ने जो बुकिंग की थी उन सभी कस्टमर को डिलीवरी जो एथर की रिस्टा Electric scooter की मिलने वाली है। 4.3 किलोवाट आवर की मोटर मिलने वाली जो कि पीएमएसएम की मोटर रहेगी, 80 के एमपीएच का स्पीड रहेगा और सभी मॉडल में गाइज सेम मोटर रहने वाली है। अगर आप डेढ़ लाख वाला मॉडल लेते हो या एक लाख दस हजार वाला लेते हो फिर भी आपको सेम मोटर मिलेगी। सो पावर में कहीं पर भी ये कॉम्प्रोमाइज नहीं करने वाली है। और एथर की रिस्टा Electric scooter की बूट स्पेस की बात करें तो 34 लीटर का बूट स्पेस मिलता है। काफी बड़ा बूट स्पेस देखने को मिल जाता है, अट्रैक्टिव लुक है। सीट इस Electric scooter की काफी लंबी है, जो पेट्रोल वाली आती है वैसे आपको जो सीट मिलने वाली है। अगर हम वारंटी की बात करें तो तीन साल की वारंटी या तीस हजार किलोमीटर तक की वारंटी देखने को मिल जाती है। अगर आप इसको एक्सटेंडेड करते हो तो पांच साल की वारंटी या साठ हजार किलोमीटर तक की वारंटी देखने को मिल जाती है। तो चलिए गाइस अभी बात करते हैं नेक्स्ट Electric scooter के बारे में। एंड वीडियो गाइस आपने यहाँ तक देखा है तो यार प्लीज प्लीज वीडियो को लाइक जरूर करना, क्योंकि काफी सब्सक्राइबर हमारे लाइक्स नहीं करते। तो गाइस काफी मेहनत से वीडियो बनाते हैं, अप्रोक्सली एक दो दिन लगता है इन्फॉर्मेशन निकाल के एडिट करके डालने में। सो वन थाउजेंड लाइक्स का टारगेट हमारे इस वीडियो का रहता है। नेक्स्ट Electric scooter आ जाती है ओला की तरफ से S one year. Ola S one year की प्राइसिंग की बात करें एक लाख चार हजार ट्रिपल नाइन मतलब एक लाख पांच हजार के आसपास की जो है एक्स शोरूम प्राइस देखने को मिल जाती है। वैसे देखा जाए दोस्तों तो ओला की एस वन ईयर में फीचर्स आपको इसमें काफी मिल जाते हैं। सो मेरे हिसाब से अगर किसी को ज्यादा फीचर्स चाहिए तो उनके लिए बेस्ट हो सकता है। रेंज की बात करें कंपनी क्लेम करती है 151 किलोमीटर की आईडीसी रेंज क्लेम करती है, तो अप्रॉक्सली रियल में 120 से लेकर 125 किलोमीटर तक आराम से रेंज देने वाली है। थ्री किलोवाट की बैटरी मिलती है, 750 वाट का चार्जर इसमें मिलता है जो कि पांच घंटे में फुल चार्ज करके देता है।
90 के एमपीएच का टॉप स्पीड मिलने वाला है। एंड जो इसमें मोटर मिलती है वो आपको 6 किलोवाट की आपको मोटर देखने को मिलती है, लेकिन इसमें बीएलडीसी मोटर दी है, मतलब आपको स्पीड ज़्यादा मिलेगा बट बीएलडीसी मोटर है। सो ओवरऑल अगर हम देखते हैं प्राइसिंग के हिसाब से तो एक लाख पाँच हज़ार रुपये में इतने ज़्यादा फीचर्स कोई भी ब्रांड प्रोवाइड नहीं करने वाला है। और सबसे इंपॉर्टेंट जो वारंटी है वो ओला Electric scooter की आठ साल की वारंटी या अस्सी हज़ार किलोमीटर तक की वारंटी देखने को मिल जाती है। टच स्क्रीन मिलने वाला है, ओटी अपडेट्स मिलेंगे, म्यूजिक कनेक्टिविटी मिलने वाली है, जीपीएस मिलने वाला है एंड क्रूज कंट्रोल जैसे फीचर्स भी आपको इसमें देखने को मिल जाते हैं। और दोस्तों अगर आपको ओला की Electric scooter नहीं लेनी है तो आपको ट्रस्टेड कंपनी की एक और Electric scooter के बारे में बताने वाला हूँ जो कंपनी ने रिसेंटली इसको भी लॉन्च किया है। टीवीएस की तरफ से आई क्यूब जीरो नाइन जो बेस वाला मॉडल है उसके बारे में बात करते हैं। तो टीवीएस कंपनी का आई क्यूब बेस वाला मॉडल, इसकी प्राइसिंग ninety seven thousand three hundred seven rupees आपको एक शोरूम दिल्ली में देखने को मिल जाती है। लेकिन अगर आप अभी बुक करते हो तो प्लस आपको इसमें जो है बारह हजार तीन सौ का कैशबैक देखने को मिलता है। तो फाइनली फाइनली आपको 85,000 में ये Electric scooter देखने को मिलने वाली है। तो ये Electric scooter उनके लिए रहने वाली है जिनका जो रनिंग है वो साठ सत्तर किलोमीटर तक डेली का रहता है। रियल में उनको साठ सत्तर किलोमीटर की रेंज चाहिए तो उनके लिए बेस्ट रहने वाली है, क्योंकि कंपनी रियल रेंज यहाँ पर जो 75 किलोमीटर की प्रोवाइड करती है, जो कि आईडीसी रेंज नहीं है। रियल में मतलब रियल में 70 किलोमीटर तक आराम से जाने जाने वाली है। बैटरी इसमें 2.2 किलोवाट आवर की मिलने वाली है, मोटर इसमें 4.4 किलोवाट की मिलेगी, 75 के एमपीएच का टॉप स्पीड मिलने वाला है। लेकिन इसमें जो मोटर मिलेगी वो बीएलडीसी मोटर मिलने वाली है। टीएफटी डिस्प्ले मिलेगा, ज्यादा फीचर्स नहीं होंगे, लेकिन जो चार्जिंग टाइम है वो आपको अप्रॉक्सली जीरो टू एटी परसेंटेज सिर्फ दो घंटे में चार्ज करता है, क्योंकि इस Electric scooter के साथ 950 वाट का चार्जर इसमें आपको देखने को मिल जाता है। सो चार्जिंग टाइम भी कम है, प्राइसिंग भी अच्छी है, ब्रांड वैल्यू अच्छा है, ट्रस्टेड कंपनी की Electric scooter है, आफ्टर सेल सर्विस अच्छी मिलने वाली है, तो आप इस Electric scooter को ले सकते हो। बुकिंग इसकी चालू है। एंड दोस्तों ये पांच Electric scooter जो है आपको under one lakh rupees and एक लाख रुपीज के आसपास इसकी प्राइसिंग देखने को मिलने वाली है। फिर से गाइस कह रहा हूँ, काफी मेहनत से वीडियो बनाते हैं, काफी मेहनत लगती है, सो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर करना, वन थाउजेंड लाइक्स का टारगेट कंप्लीट जरूर करना और चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करना, क्योंकि यहाँ पर क्वालिटी कंटेंट मिलता है, नॉट अ क्वांटिटी कंटेंट।